दिल्ली में सीएम मनोहर लाल Khattar ने जाट नेताओं के साथ बैठक की और इस बैठक में यशपाल मलिक समेत कई जाट नेता भी मौजूद रहे। बैठक के बाद सीएम ने कहा कि सभी वर्गों को सामाजिक न्याय दिलाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। उन्होंने ये भी बताया कि आरक्षण आंदोलन के दौरान दर्ज मुकदमों को सरकार वापस लेगी और हर वर्ग को समान अधिकार दिया जाएगा। सीएम ने बताया कि 15 फरवरी को होने वाली जाट रैली स्थगित की जाएगी। तो सभी वर्गों को सामाजिक न्याय दिलाने की कोशिश की जाएगी। आरक्षण आंदोलन के दौरान दर्ज मुकदमे जो है वो सरकार वापस लेगी। तो जाट नेताओं के साथ सीएम मनोहर लाल Khattar की बैठक हुई, क्योंकि अमित शाह की रैली होने वाली है। जाट समुदाय, जाट नेता लगातार रैली के विरोध में अपनी आवाज उठा रहे थे और इस रैली के चलते तमाम तैयारियां बीजेपी की ओर से कर ली गई थी। लेकिन एक डर जो उनके मन में था वो जाट समुदाय को लेकर था, क्योंकि वो विरोध लगातार कर रहे थे और HARYANA पहले भी जाट आंदोलन को लेकर दो बार इस तरीके का दंश झेल चुका है और इस बार फिर से स्वर जो है गूंजते दिखाई दे रहे थे। इसी के चलते सीएम मनोहर लाल Khattar ने जाट नेताओं के साथ बैठक की और बैठक के बाद कह सकते हैं कि कई मांगों पर जो है उनकी मांगे पूरी करने की बात भी सामने आ रही है और बातचीत करके बीच का रास्ता निकालने की कोशिश HARYANA के सीएम मनोहर लाल Khattar की ओर से की गई है, क्योंकि लगातार जाट नेता या फिर कहें यशपाल मलिक जो हैं वो भी इस रैली के विरोध में थे और इस विरोध को रोकने के लिए बीच का रास्ता बातचीत के जरिए निकालने की कोशिश की गई।
आंदोलन के दौरान जो मुकदमे दर्ज किए गए थे, उन्हें अपने अधिकार क्षेत्र में रहते हुए सरकार वापस लेगी। जाट एवं पाँच अन्य जातियों को आरक्षण देने बारे माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय अनुसार 31 मार्च 2018 से पहले HARYANA सरकार सभी आंकड़े राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को उपलब्ध करवाएगी ताकि आरक्षण दिए जाने बारे अंतिम अंतिम निर्णय जल्दी हो सके। सरकार का यह दृढ़ विश्वास है कि जहाँ हर वर्ग को उनका न्यायोचित अधिकार मिले, वहीं किसी भी वर्ग के अधिकारों का हनन न हो। ऐसा होने से सामाजिक सौहार्द और भाईचारा मजबूत होता है।